Hello friends, welcome to Prayagi kitchen. आज हम लेकर आए हैं मटर पनीर की बहुत ही शानदार रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हैं, हमने यहाँ पर पनीर लिया है, जिसे हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। मटर पनीर में हम मखाना भी डालने वाले हैं, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही में हमने यहाँ पर हरी मटर ली है, क्योंकि सीज़न नहीं है तो हमने यहाँ पर फ्रोज़न वाली मटर यूज़ की है। फिर हमने प्याज को ले लिया है बड़ी बड़ी साइज़ में काटा है, लहसुन और अदरक ले लिया है, क्योंकि हम इन सभी को पीसने वाले हैं, इसलिए हमने बड़ी साइज़ में काटा है। साथ में हमने छोटी छोटी कट की हुई प्याज भी ले ली है। फिर हमने टमाटर को लिया है, इसे भी हमने बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है, क्योंकि हम इसकी प्यूरी बनाने वाले हैं। फिर खड़े मसालों में हमने यहाँ पर जीरा, दालचीनी, सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता, काली मिर्च, दो हरी इलायची, लौंग और एक बड़ी इलायची को ले लिया है। फिर मिक्सी लेकर के हम उसमें लहसुन, अदरक और जो हमने बड़ी बड़ी प्याज काटी थी उसे भी ले करके इसको मिक्सी में पीस लेना है। इसी के साथ हमने जो टमाटर काटा था उसे भी हम ले लेंगे और इसी टाइम पर इसमें हम काजू को भिगो करके रखे थे, उसमें भी इसमें डाल करके और अच्छे से इसको चला करके प्यूरी बना लेना है हमें। ये देखिए, फिर मीडियम फ्लेम पर कढ़ाई में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ले करके हमने जो मखाना लिया था उसे हम यहाँ पर फ्राई कर लेना है हल्का। जैसा कि मैंने पहले कहा था, मखाना बिल्कुल ऑप्शनल है, पर आप इसे डालिएगा, खाने में बहुत अच्छा लगता है। मखाने को निकाल लेने के बाद हमने तेल को थोड़ा सा बढ़ा दिया है और अब हम इसमें पनीर को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से दोनों तरफ से हमें फ्राई कर लेना है और अब हम इसे निकाल लेंगे। अब जिस तेल पर हमने पनीर को फ्राई किया था उसी को बढ़ा करके हम उसमें अपने खड़े मसाले डाल दिए हैं और थोड़ी देर चला करके हम तुरंत ही इसमें प्याज डाल देना है। जो छोटी छोटी कटी हुई प्याज हमने अलग रखी थी उसे डाल करके लगातार चलाते जाना है।
चूँकि प्याज छोटी छोटी थी, इसलिए तुरंत ही फ्राई हो गई है। और अब हम इस टाइम पे अपना जो प्याज, अदरक, लहसुन का जो पेस्ट था, उसे डाल करके अब इसे लगातार चलाते जाना है। और इसे तब तक चलाना है जब तक ये मसाला हमारा तेल ना छोड़ दे। हमने बहुत से कुकिंग चैनल्स पे देखा है कि वो लोग मसाले को अच्छे से भूनते नहीं हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि मसाला किस तरह से तेल छोड़ने लगा है। तो अब हम इसी टाइम पर अपनी जो टमाटर की प्यूरी थी उसे भी डाल लेना है। तो जैसा कि आपने देखा था, टमाटर की प्यूरी में हमने काजू को डाला था भिगो करके तो आप ज़रूर डालिएगा, उससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, एकदम चौचक रेसिपी बनती है। तो ये देखिए, टमाटर डालने के बाद मसाले से फिर से तेल अलग हो गया है। तो अब हम इसी टाइम पे एक चम्मच हल्दी डाल देना है। साथ ही में हम यहाँ पर दो चम्मच धनिया भी डाल देंगे। इसके साथ ही में हम आधा चम्मच रंगत मिर्चा डाल देना है और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाते हुए लगातार चलाते जाना है। इसी के साथ में हमने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर को भी डाल दिया है। आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए, लगातार चलाते हुए मसाले को भून लेना है एकदम। देखिए, मसाला एकदम तैयार है। अब हम इसमें अपनी मटर को भी डाल करके चलाते जाना है। पाँच से दस मिनट मटर को चला लेने के बाद अब हमने इसमें नमक डाल दिया है और फिर उसे भी अच्छे तरह से मिलाते हुए चला लेना है। लगातार चलाते जाना है जिससे कि मसाला लगे नहीं। ज़रूरत पड़े तो आप बीच में पानी डाल सकते हैं और अब हमने यहाँ पर पानी डाल दिया है। आप अपने अनुसार पानी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसी समय पर हम एक चम्मच गरम मसाले को भी डाल करके और इसे चला लेना है। तो बस जब सब्ज़ी उबलने लगेगी तो हमें उसमें पनीर डाल देना है और फिर से एक बार हम अच्छी तरह से इसे चला लेंगे। अब हम इसे ढककर भी 10 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे।
ये देखिए, थोड़ी ही देर में ग्रेवी कितनी थिक हो गई है। तो अब लास्ट में हमने जो मखाने को भुना था, उसे भी हम इसमें डाल करके चला लेना है। और इसी टाइम पर हम कसूरी मेथी को भी चारों तरफ़ डाल देना है और इसे अच्छी तरह से चला करके मिक्स कर लेना है। तो बस मटर पनीर की रेसिपी बनकर के तैयार है। आप चाहे तो ऊपर से थोड़ी सी धनिया डाल सकते हैं। तो अगर आपको हमारी ये मटर पनीर की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.